सावन महीने की पंचमी को नागपंचमी कहा जाता है। इस दिन नागों की पूजा होती है। कहा जाता है कि पंचमी के दिन नाग की पूजा करने से कालसर्प दोष से मुक्ति मिलती है। देश के अलग-अलग हिस्सों में नागपंचमी के दिन नागों की पूजा की जाती है। आमतौर पर इस दिन नागों को दूध, लावा का भोग लगाया जाता है। घरों में नाग की मूर्ति या फिर उनकी चित्र बनाकर उनका टीका किया जाता है। लेकिन यूपी में नागपंचमी के दिन एक दिलचस्प और अजीब तरीका आजमाया जाता है। यूपी के कुछ जिलों में नागपंचमी के दिन गुड़िया को पीटे जाने का प्रथा सदियों से चला आ रहा है। इस दिन घर की महिलाएँ पुराने कपड़े से गुड़िया बनाती हैं और नागपंचमी वाले दिन उन्हें चौराहे पर रख आती हैं। इसके बाद मोहल्ले तथा गांव के लड़के लाठी डंडों से उस कपड़े की गुड़िया को पीटते हैं। इस प्रथा के पीछे क्या कारण है, लोग ऐसा क्यों करते हैं, इस बारे में कोई स्पष्ट जानकारी नहीं मिलती। लोगों का ये मानना है कि भूत-प्रेत और बुरी आत्माओं से गांव की रक्षा के लिए लोग ऐसा करते हैं। नागपंचमी मनाने के कई और भी अलग-अलग तरीके हैं जो काफ़ी दिलचस्प हैं। उड़ीसा और पश्चिम बंगाल के कुछ हिस्सों में नागपंचमी के दिन नाग की मूर्तियाँ बनाई जाती हैं, उनका टीका किया जाता है। सपेरे नाग लेकर आते हैं और महिलाएँ उन्हें दूध लावा का भोग लगाती हैं। झारखंड, बिहार के कई जिलों में बाकायदा मेला लगता है। यहाँ मेले में अलग-अलग तरह के सांपों का खेल होता है। बड़ी संख्या में लोग इन्हें देखने के लिए जुटते हैं और उनकी पूजा करते हैं। यहाँ महिलाएँ अपने घर के दरवाजे पर गोबर और मिट्टी की सहायता से नाग की आकृतियाँ बनाती हैं। सूख जाने पर इसका टीका किया जाता है, फिर विधि विधान से इसकी पूजा की जाती है। पश्चिम बंगाल और झारखंड के सीमावर्ती जिलों में नागपंचमी के दिन नृत्य नाटक होता है। इसमें राजा परीक्षित को नागराज तक्षक द्वारा काट लिए जाने और फिर जनमेजय द्वारा इसका बदला लेने की कहानी दिखाई जाती है। ये अधिकांश बंगला भाषा में किया जाता है। लोग बड़ी संख्या में ये नाटक देखने के लिए इकट्ठा होते हैं।